Question number nine, heterophylly has. अब सबसे पहले हम हीट्रोफिली को डिस्कस करें तो हीट्रोफिली में हो क्या रहा है। Heterophylly, hetero means different, phylli यानी फाइलस यानी लीव्स। तो अलग-अलग लीव्स अगर एक प्लांट में प्रेजेंट हैं, that is different types of leaves, different types of leaves present in same plant, एक ही प्लांट में प्रेजेंट इन सेम प्लांट। अब ऐसा क्यों किया है, प्लांट ने अलग-अलग लीव्स क्यों बनाई है? ये इस वजह से हो सकता है क्योंकि यहाँ पर उन्हें अडेप्ट करना था। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल भी लिया था, एक प्लांट है बटर कप, अगर वो लैंड पर है यानी टेरेस्ट्रियल है तो उसकी लीव्स ब्रॉड होंगी, फैली हुई होगी ताकि सनलाइट अच्छी आए एंड फोटोसिंथेसिस हो पाए। लेकिन अगर हम बात करें उसी के एक्वेटिक वर्जन के बारे में जो एक्वेटिक कंडीशंस में पाया जा रहा है, तो उसकी लीफ पतली पतली और डाइसेक्टेड नजर आएगी। अब डाइसेक्टेड क्यों है? क्योंकि जब पानी बहेगा तो हो सकता है जो लैमिना है वो फट जाए, तो उससे प्रोटेक्शन के लिए, उससे अडेप्टेशन के लिए उनकी लीफ पतली पतली है तो पानी निकल भी जाएगा तो लैमिना फटेगा नहीं। तो ये क्या है, एक अडेप्टिव कंडीशन है जिसमें different types of leaves are present in same plant. और ये किस तरीके से पाई जाती है, या तो ये इंट्रिंसिक कंडीशन में हो, इंट्रिंसिक यानी प्लांट के अंदर ही यहाँ पर अलग-अलग कंडीशंस हो, जुवेनाइल फेज में लीफ अलग नज़र आ रही है एंड उसके एडल्ट फेज में अलग नज़र आ रही है, जैसे कॉटन प्लांट हो गया, कोरिएंडर हो गया। और एक हम बात कर रहे हैं एक्सट्रिंसिक यानी एनवायरनमेंट की वजह से कंडीशन हो, जैसे कि अभी हमने बटर कप का एग्जाम्पल लिया कि टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में अलग, एक्वेटिक में अलग। तो ये जो अलग-अलग लीव्स प्रेजेंट हैं, ये हीट्रोफिली क्या दर्शा रही है कि क्या कंडीशन है, it is an adaptive, adaptive feature of plant. तो करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा, heterophylly has adaptive significance. Correct answer is option B.